अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है।
इसको पकड़, उसका कान दिखा, कान के पीछे।
आज फिर एक न्यू वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। जैसा कि ये हमारी एक पुरानी वीडियो है, आप देख सकते हैं, तो मैं आज आपको इसी से कंटिन्यू, यानी इसके बाद जैसे मैंने आपको पहले ये बताया था इसके बारे में कि ये क्या चीज़ होती है, तो इसे मैं थोड़ा सी रिपीट कर रहा हूँ ये वीडियो को आपको बताने के लिए कि ये क्या चीज़ है, कैसा है।
टाइट हो
जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं उनके लिए ये है, और जिन्होंने देख चुके हैं वो तो जानते ही हैं कि इसे रसूली या गांठ या गदूद जैसा जो भी आप उसे बोलते हैं, लेकिन ये कोई घबराने वाली या कोई ऐसी चिंता की चीज़ नहीं है जिससे कि आप बकरा ना ख़रीदें या बकरे को कोई ऐब है या कुर्बानी में काम में नहीं आएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आसानी से खुद ब खुद फूट जाता है और ये अक्सर अपने बकरों में होता है। ज़्यादातर मैं ये देखा हूँ राजस्थानी जो बकरे होते हैं, सोजत है, पीपाड़ है और जो अजमेरा बकरे, उनमें ये ज़्यादा होता है। तो आज हमारे पास एक पंजाबी बच्चा है जो हमारे पास एक पलाई पे है, तो उसे भी सेम गांठ हुई थी सेम जगह पे, और आज एकदम अफ्तारी से जस्ट पंद्रह मिनट पहले आप देख सकते हैं ये खुद ब खुद अपने आप ये फूट गई है और इसमें से जो पस होता है, पानी है, इसमें कभी बहुत, यानी अभी आप जो देखेंगे ये थोड़ा एक पतला सी पानी है, लेकिन ये बैक्टीरिया होता है पूरा अंदर जो पस होता है ये वो है।
दबा, एक मिनट रुक जा, हल्का सी दबा देना, हल्का
इसे मैं साफ़ करने का आपको तरीका बताऊंगा। एक्चुअली आज काफ़ी लेट हो गया, मुझे अफ्तारी के लिए घर भी जाना था और सडनली मैंने ये देखा तो मुझे इसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी था, तो मैं इसकी वीडियो भी बना लिया, काफ़ी लोगों ने बताया था। तो इसे कैसे साफ़ करते हैं मैं उसे बताता हूँ। आप देखेंगे ये फूटने के बाद खुद ब खुद उसके अंदर से जो पस है वो गिरता है। कभी-कभी ये गाढ़ा होता है और कभी-कभी ये अभी आप जो देख सकते हैं थोड़ा पानी टाइप है, लिक्विड टाइप है।
दबा अच्छा इसको दबा, दबा इसको,
तो ये आसानी से दबाने पे आप देखेंगे एक फवारे जैसा आपको फाउंटेन जैसा निकलेगा ये।
इसके हाथ से दोनों साइड से दबा।
तो इसे पूरा आपको साफ़ कर लेना है। आप जैसे बलून के अंदर पानी भरा हो और उसमें टाचनी मार दें तो पानी कैसे निकलता है, ये वैसे ही निकल रहा है, आप देखेंगे। तो इसे पूरी तरह से इसे क्लीन करना होता है, इसे अंदर से पूरी तरह से साफ़ करना होता है। और ये पहले मेरे बंदा है, मेरा फार्म पे जो लेबर है वो कर रहा है, मैं वीडियो उतार रहा था। इसके बाद इंशाल्लाह मैं बताऊंगा आपको कि किस तरह से क्लीन करना है। और इसके बाद एक और वीडियो होगी इंशाल्लाह, उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर दवा और इसकी जो ट्रीटमेंट है वो कैसे करना है। फिल वक्त आज की वीडियो में हम इसे क्लीन करना बताएंगे कि इसे अंदर, और काफ़ी मैंने देखा हूँ कई वीडियो में कि लोग इसमें कट मारते हैं और जो ब्लेड से कट मार के उसके ज़ख़म को बड़ा करते हैं, जो सुराख को, तो वो ना करें।
बंद कर।
ये अपने आप ही इसके अंदर जो चमड़ी होती है, जो स्किन है वहाँ की, वो काफ़ी डेड हो जाती है, यानी एकदम डेड स्किन जैसे बोलेंगे वैसे ख़त्म हो जाती है, वो अपने आप सूख के निकल जाएगी, क्योंकि वो बड़ा हिस्सा जो बन जाता है।
आराम से आराम से। निकलेगा निकलेगा पूरा निकाल।
तो अभी मैं इसे पकड़ता हूँ और मैं इसे क्लीन करूँगा, बताऊँगा आपको कि कैसे इसको दबा दबा के पूरा निकालना है। बकरों को थोड़ा दर्द होता है क्योंकि ज़रूरी है, एक पस है और पस बहुत तकलीफ़ देता है जब फूटने के बाद।
रस्सी ला के बाँध दे उसको पहले।
और इसे हाथ लगाने पहले इसे कोई तकलीफ़ नहीं होती जब ये अखर अखा रहता है, फूटा नहीं होता।
सीधा कर उसको पहले दिखा। ले ऐसे। सीधा कर उसकी मुंडी हाँ कान हटा।
जब फूटने के बाद इसके अंदर दर्द आ जाता है, इसे साफ़ करना बहुत ज़रूरी है और इसे पूरी तरह से साफ़ करना पड़ता है। मैं आपको बताऊंगा इसे पूरी तरह से कैसे साफ़ करेंगे। ये बकरे का जो पोजीशन है अभी थोड़ा हमने निकाल दिया इसके अंदर से, अब अंदर है। अभी आप देखेंगे मैं कैसे इसे दबा दबा के इसे जो इसका जो सर्कल है, जो गोल है हिस्सा, जो गांठ का पूरा हिस्सा है, उसे हर कोने में से दबा दबा के, ये देखें आप ऐसे झटके से एक चीज़ निकल रही है जो ये अंदर कील होती है, जो अक्सर पिंपल्स हमें भी आते हैं, फोड़ी आती है, उसके अंदर कील होती है। वो कील को बहुत ज़रूरी है हमें निकालना और वो दबा दबा के ही निकाला जाता है। एक चीज़ और बता दूं, लॉकडाउन की वजह से हमारे फार्म पे हैंड ग्लव्स नहीं है, बहुत कमी है हैंड ग्लव्स की, नहीं तो ये हैंड ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी है ये काम करने के लिए। अभी नहीं है और दिक्कत का मामला है और ये चीज़ ऐसे सडनली हमारे पास आ गई तो मुझे करना पड़ा। इसके बाद आपको अच्छे से हैंड वॉश करना है, बहुत ज़रूरी है साबुन से। देखें अभी ये मैं निकाल रहा हूँ, इसके अंदर से लालपन रेडिशपन भी आना स्टार्ट हो गया है। ये अंदर जब पूरी तरह से पस निकल जाता है तो उसके बाद हल्का हल्का ब्लड आना स्टार्ट हो जाता है, तो आप समझ लें कि ये पूरी तरह से पस उसमें से निकल गया है। अब इसके बाद मैं इंशाल्लाह एक और वीडियो बनाऊंगा। मुझे लेट हो गया था, घर जाना था, रोज़ा खोलना था, इसके लिए मैं, क्योंकि ये एक टाइमिंग होता है, ये टाइम के ही ये वीडियो बनी बना बनानी पड़ती है। अगर मैं इसे छोड़ देता या टाइम आगे करता या अफ्तार बाद बनाने की वीडियो कोशिश करता तो ये बन नहीं पाती थी वीडियो इतनी अच्छी और बेहतरीन, जैसे आपको फूटा हुआ खुद से फूट के ये जो फोड़ा है वो मुझे बताना था। तो इसके लिए मैंने इसके बाद एक और इंशाल्लाह दो से तीन दिन में एक और वीडियो बनाऊंगा, जिसमें मैं इसके अंदर ज़ख़म को सुखाने के लिए क्या टिंचर आयोडीन डालते हैं, कैसे लगाते हैं, वो सब चीज़ें बताऊंगा। उसके लिए एक और पार्ट रहेगा इसका। तो ये आज का आप देख सकते हैं पूरा अंदर तक का पूरा क्लीन हो गया है और अंदर तक का पूरी चमड़ी लूज़ है, ये चमड़ी पूरी ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। तो दूसरी वीडियो का वेट करें, इसके बाद वाली मैं जिसमें इसका केयर करना और इसके इलाज करने के बारे में बताऊंगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और इंशाल्लाह इसके नेक्स्ट पार्ट के आप वेट करें। तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।